नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. रणजीत हत्याकांड में राम रहीम को उम्र कैद, डेरा प्रमुख के साथ चारों दोषियों को भी आजीवन कारावास, राम रहीम पर 31 लाख का जुर्माना। रणजीत सिंह हत्याकांड में अदालत ने डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख राम रहीम समेत पांच दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई है। इस केस में राम रहीम के अलावा बाकी चार दोषियों के नाम जसबीर, अवतार, कृष्णलाल और सबदिल हैं। पंचकुला में सीबीआई जज सुशील गर्ग ने राम रहीम पर इकतीस लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया है। बाकी चारों दोषियों पर पचास पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया है। राम रहीम को इससे पहले पत्रकार रामचंद्र छत्रपति हत्याकांड में भी उम्र कैद की सजा हो चुकी है। इसके अलावा दो साधियों के यौन शोषण मामले में भी राम रहीम को 10-10 साल की सजा हो चुकी है। डेरा प्रमुख राम रहीम के एडवोकेट अजय बर्मन ने कहा कि वह फैसले को हाईकोर्ट में चुनौती देंगे। सीबीआई के वकील ने स्पष्ट किया है कि सजा माफ न होने की सूरत में राम रहीम को सुनाई गई उम्र कैद का मतलब है जब तक जिंदा रहेंगे जेल में रहना। हरियाणा में सोमवार को संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर किसानों ने रेल रोको आंदोलन चलाया और अलग अलग जगह पर रेलवे ट्रैक पर बैठ गए। यह आंदोलन सुबह 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक यानी 6 घंटे तक चला। इस दौरान किसानों ने लखीमपुर खीरी हिंसा के किसानों की मौत के बाद गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के इस्तीफे और गिरफ्तारी की भी मांग की। किसानों के प्रदर्शन के मद्देनजर रेलवे स्टेशन पर पैरामिलिट्री फोर्स, पुलिस जवान और आरपीएफ जवान तैनात रहे। वहीं रेलवे ने ट्रेनों को रद्द कर दिया। इस दौरान यात्रियों को काफी परेशानी का सामना उठाना पड़ा। हरियाणा के सोनीपत में सिंघू बॉर्डर पर युवक की बर्बर हत्या के बाद निहंगों को किसान आंदोलन के मोर्चे से हटाने की मांग जोर पकड़ती जा रही है। इसे लेकर निहंग जत्थेबंदियों ने 27 अक्टूबर को सिंघू बॉर्डर पर ही धार्मिक एकत्रता बुला ली है। इसमें फैसला लिया जाएगा कि निहंगों को सिंघू बॉर्डर पर ही रहना है या फिर यहां से चले जाना है। सिंघू बॉर्डर पर बैठी निहंग जत्थेबंदियों के प्रमुखों में शामिल निहंग राजा राम सिंह ने कहा कि सत्ताईस अक्टूबर को सिंघू बॉर्डर पर होने वाली धार्मिक एकत्रता में संत समाज के सभी लोग, बुद्धिजीवी और संगत हाजिर रहेगी। इसी दौरान संयुक्त रूप से जो भी फैसला लिया जाएगा निहंग जत्थेबंदियां उसे मान लेंगी। हरियाणा सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा को लेकर प्रदर्शन। पंचकुला में हरियाणा एसएससी कार्यालय के बाहर 1500 अभ्यर्थियों ने जताया रोष, कहा एक शिफ्ट में लिया जाए paper. Haryana staff selection commission यानी एचएसएससी कार्यालय पंचकुला के सामने सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा की मांग को लेकर प्रदर्शन किया गया। सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा में बैठने वाले लगभग 1500 उम्मीदवार सोमवार को पंचकुला के सेक्टर दो में स्थित हरियाणा एसएससी बिल्डिंग के बाहर विरोध प्रदर्शन करने पहुंचे। उन्होंने चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी को ज्ञापन देकर दोबारा सभी का एक शिफ्ट में पेपर लेने की मांग की है। अभ्यर्थियों में एक लाख का पेपर चार शिफ्टों में लिए जाने को लेकर रोष है। इस मामले में हाईकोर्ट ने नवंबर की तारीख दी है। उन्होंने मांग उठाई है कि गुरुग्राम में रेवाड़ी के तीन केंद्रों की बजाय पूरी परीक्षा दोबारा होनी चाहिए।
पुलिस के पहरे में डीएपी का वितरण, रेवाड़ी के अनाज मंडी में खाद के लिए भारी भीड़, झगड़े बढ़ने लगे तो तैनात करने पड़े पुलिसकर्मी। हरियाणा के दो जिलों रेवाड़ी व महेंद्रगढ़ में डीएपी को लेकर ऐसी मारामारी मची है कि यहां डीएपी सेंटर पर पुलिस को तैनात करना पड़ा। रेवाड़ी की नई अनाज मंडी के क्रबको व इफको डीएपी केंद्र पर सुबह आठ बजे से लेकर शाम छह बजे तक बीस से ज्यादा पुलिसकर्मी को तैनात किया गया है। यानी एक थाना की पुलिस फोर्स की ड्यूटी तो डीएपी के वितरण में ही लगानी पड़ गई। पिछले कुछ दिनों से डायल एक सौ बारह पर सबसे ज्यादा कॉल डीएपी सेंटर के पास हंगामे के मिले। रेवाड़ी की तरह नारनौल में महेंद्रगढ़ में भी इसी प्रकार के हालात बने हुए हैं। हर दिन डीएपी का रैक पहुंचने के बाद भी खाद की कमी अब तक पूरी नहीं हो पा रही है। बदलते मौसम का असर, अक्टूबर में नवंबर जैसी ठंड, धान की कटाई और बिक्री प्रभावित, ढाई लाख बच्चों को खांसी जुकाम बुखार। हरियाणा में आधे अक्टूबर में ही बदलते हुए मौसम का असर फसलों और बच्चों पर साफ दिखाई देने लगा है। अक्टूबर में ही नवंबर जैसी सर्दी बन गई है। इससे प्रदेश में धान की फसल की कटाई बिक्री में देरी तो हो ही रही है, जबकि किसान को आर्थिक नुकसान भी हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ अस्पतालों में मरीजों की संख्या बढ़ गई है। इनमें सबसे अधिक बच्चों पर असर हुआ है। प्रदेश में करीब दो लाख पचास हजार बच्चे सरकारी और प्राइवेट अस्पताल से इलाज करवा रहे हैं। इनको जुकाम, खांसी, बुखार और दस्त की शिकायत मिल रही है। डॉक्टर इसको मौसम परिवर्तन के दौरान फैलने वाला वायरल बता रहे हैं। उधर मौसम विभाग ने 19 अक्टूबर तक प्रदेश में बादल छाए रहने के साथ साथ बिजली चमक के साथ हल्की बूंदाबांदी बताई है। बच्चों को कोरोना वैक्सीन जल्द, हरियाणा सरकार ने शुरू की तैयारी। हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने सितंबर 2021 में आयोजित कोविड 19 सीरो सर्वेक्षण के तीसरे राउंड की रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसमें राज्य के लोगों में सीरो पॉजिटिविटी दर छिहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत, इनमें से शहरी अठहत्तर दशमलव एक प्रतिशत तो ग्रामीण पिचहत्तर दशमलव एक प्रतिशत पाई गई है, जबकि पहले सीरो राउंड में आठ प्रतिशत तथा दूसरे सीरो राउंड में चौदह दशमलव आठ प्रतिशत पॉजिटिविटी दर पाई गई थी। उन्होंने बताया कि इस सर्वे में प्राकृतिक एवं टीकाकरण से उत्पन्न हुई एंटीबॉडी का पता लगाने का सर्वेक्षण किया गया है। टीकाकरण के बाद बनने वाले एंटीबॉडी का स्पाइक प्रोटीन का टेस्ट भी हुआ है। अनिल विज ने बताया कि केंद्र सरकार ने 18 साल से नीचे के आयु वर्ग के बच्चों हेतु वैक्सीन स्वीकृत कर दी है और जब भी इस आयु वर्ग के बच्चों को वैक्सीन देने का कार्य शुरू होगा उसके लिए हरियाणा ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। महेंद्रगढ़, दादरी व भिवानी के एनसीआर में शामिल रहने पर संकट के बादल, हरियाणा सरकार करेगी आखिरी फैसला। जिला महेंद्रगढ़, दादरी व भिवानी को एनसीआर में शामिल रहने के संकट के बादल छा गए हैं। एनसीआर प्लानिंग बोर्ड की नई प्लानिंग के अनुसार ये जिले एनसीआर की सीमा से बाहर हो जाएंगे। केंद्र सरकार द्वारा भी नई प्लानिंग को मंजूरी देने की बात सामने आई है। हालांकि अभी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है, मगर अंतिम फैसला राज्य सरकार पर छोड़ दिया गया है। राज्य सरकार चाहेगी तो अब इन जिलों को एनसीआर से अलग भी किया जा सकता है। वहीं एनसीआर प्लानिंग बोर्ड की नई प्लानिंग के लिए जिले में चर्चा हो रही है। इसमें मिली जुली प्रतिक्रियाएं सुनने को मिल रही हैं। कुछ का कहना है कि यह गलत हो रहा है, जबकि कुछ का कहना है कि एनसीआर में शामिल होने से फायदे कम व नुकसान ज्यादा हैं, इसलिए अगर एनसीआर से अलग हो भी जाएं तो कोई बुराई नहीं है।
सीएससी सेंटर पर बनाए जा रहे परिवार पहचान पत्रों में नाम, पते व अन्य जानकारी में हुई त्रुटि को नागरिक घर बैठे ही ठीक करवा सकते हैं। जानकारी देते हुए रेवाड़ी एडीसी आसिमा सांगवान ने बताया कि इसके लिए व्यक्ति को परिवार पहचान पत्र पोर्टल पर जाकर या किसी भी अटल सेवा केंद्र पर जाकर यह कार्य करवा सकते हैं, जिसके लिए सोलह बिंदु निर्धारित किए गए हैं। परिवार पहचान पत्र बनवाने के दौरान नाम आदि कुछ त्रुटियां रह जाती हैं तो उसको ठीक करवाया जा सकता है। उन्होंने बताया कि पहचान पत्र में हुई त्रुटियों के लिए सोलह बिंदु निर्धारित किए गए हैं, जिनको ठीक किया जा सकता है, जिनमें स्वयं का नाम, माता पिता का पहला व अंतिम नाम, मोबाइल नंबर, Bank खाता व आईएफएससी कोड, जाति श्रेणी, व्यवसाय, आय, लिंग, मृत के रूप में चिन्हित करवाना या जिंदा के रूप में चिन्हित करवाना, दिव्यांग, वैवाहिक स्थिति, योग्यता और आय कम भरवाई है तो उसे बढ़वाना शामिल है। हरियाणा सरकार द्वारा सब्जियों में बांस स्केटिंग व लोहे स्केटिंग का प्रयोग करने के लिए किसानों को 50 से 90 प्रतिशत तक अनुदान प्रदान किया जा रहा है। योजना का लाभ लेने के लिए किसानों को बागवानी पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। फतेहाबाद उपायुक्त महावीर कौशिक ने किसानों को आह्वान किया कि वे बागवानी में स्केटिंग विधि का प्रयोग कर अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। उपायुक्त महावीर कौशिक ने बताया कि आधुनिक युग में खेती में नई नई तकनीकें उभर कर सामने आ रही हैं। इससे किसानों को ढेरों फायदे पहुंच रहे हैं। सब्जियों की खेती में स्केटिंग ऐसी ही एक विधि का नाम है जिसे अपनाकर किसान अच्छा लाभ कमा सकते हैं। पाँच लाख महिलाएं एक दिन पहले देंगी पटवारी परीक्षा। करवा चौथ के चलते कर्मचारी चयन बोर्ड ने दी बड़ी राहत। नजदीक के सेंटर अलॉट पटवारी भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाली महिला अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिली है। करवा चौथ को देखते हुए राजस्थान कर्मचारी बोर्ड ने पांच लाख से ज्यादा महिला अभ्यर्थियों को राहत देते हुए तेईस अक्टूबर को ही उनकी परीक्षा करवाने का फैसला लिया है, जिनकी परीक्षा चौबीस अक्टूबर को होनी है। हालांकि अलवर और धौलपुर में पंचायत चुनाव के कारण तेईस अक्टूबर की बजाय चौबीस अक्टूबर को ही परीक्षा होगी। वहां महिला कैंडिडेट्स को घर के नजदीक के एग्जाम सेंटर अलॉट किए गए हैं। राजस्थान में सर्दी से पहले जमकर बारिश, करौली बारां में चार और भरतपुर, भीलवाड़ा, सवाई माधोपुर, कोटा में दो इंच से ज्यादा बारिश हुई। बंगाल की खाड़ी में बने सिस्टम का असर राजस्थान के पूर्वी हिस्सों में देखने को मिल रहा है। राज्य में सर्दी आने से पहले बीते 24 घंटे के दौरान अजमेर, अलवर, जयपुर, झुंझुनू, सीकर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भरतपुर, चूरू, करौली, धौलपुर में भी कई जगहों पर अच्छी बारिश हुई है। सबसे ज्यादा बारिश बारां जिले के किशनगंज में हुई है। इसके अलावा करौली जिले के सपोटरा, हिंडौन में भी जबरदस्त बारिश हुई है। कोटा, बारां, सवाई माधोपुर, धौलपुर, करौली, भीलवाड़ा, बूंदी, भरतपुर, प्रतापगढ़, टोंक और अलवर जिले के 50 कस्बों और ग्रामीण इलाकों में एक से लेकर तीन इंच तक बारिश हुई है। सोमवार को नागौर में भी कई जगहों पर खूब बारिश हुई है। जैसलमेर के आसपास बारिश होने से कई जिलों में ज्यादातर हिस्सों में ठंडक का एहसास होने लगा है।
सीबीएसई टर्म वन के एग्जाम डेटशीट जारी। 30 नवंबर से 11 दिसंबर तक दसवीं और 1 से 22 दिसंबर तक बारहवीं के एग्जाम होंगे। सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं के टर्म एग्जाम की डेटशीट का ऐलान कर दिया है। इसके तहत 30 नवंबर से 11 दिसंबर तक दसवीं और 1 से 22 दिसंबर तक बारहवीं के एग्जाम होंगे। डेटशीट आधिकारिक वेबसाइट cbse.gov.in पर जारी की गई है। टर्म वन परीक्षा के छात्रों से केवल ऑब्जेक्टिव टाइप के सवाल पूछे जाएंगे और टर्म टू में दोनों ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे। कॉलिन पावेल नहीं रहे, यूएस के पहले अश्वेत विदेश मंत्री का कोरोना से निधन। इराक युद्ध में अहम भूमिका निभाई थी। अमेरिका के पूर्व डिप्लोमेट, मिलिट्री जनरल और स्टेट सेक्रेटरी कॉलिन पावेल का चौरासी साल की उम्र में निधन हो गया है। पावेल रिपब्लिकन पार्टी के सदस्य थे और उन्हें पूर्व राष्ट्रपति जॉर्ज बुश का अहम सहयोगी माना जाता था। इराक में सद्दाम हुसैन की कुर्सी को हटाने में पावेल ने खास भूमिका अदा की थी। वे अमेरिका के पहले अफ्रीकी अमेरिकी विदेश मंत्री रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने कई अन्य महत्वपूर्ण पदों पर भी काम किया है। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि पॉवेल कोरोना वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके थे। इसके बावजूद भी वे संक्रमित हो गए। कुछ दिन पहले उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था या उन्हें कोरोना संक्रमित पाया गया। बाद में उन्हें वेंटिलेटर पर भी रखा गया, लेकिन सोमवार को उनका निधन हो गया। सब्जियों की कीमतें आसमान पर, टमाटर साठ रुपए किलो, प्याज पचास रुपए किलो। दस दिन बाद कीमतों में आ सकती है कमी। सितंबर के अंतिम हफ्ते में हुई बारिश ने सब्जियों की कीमतों में गर्मी ला दी है। जयपुर, मुंबई, प्रयागराज और भोपाल जैसे बाजारों में सब्जियों की कीमतें काफी बढ़ गई हैं। आलू प्याज भी काफी महंगे हो गए हैं, जबकि हरा मटर एक सौ साठ रुपए किलो बिक रहा है। नासिक से लेकर मुंबई तक सब्जियों की कीमतों में तेजी है। थोक भाव के साथ साथ रिटेल मार्केट में भी सब्जियां महंगी हो गई हैं। यहाँ तक कि प्याज का भाव अब पचास रुपए किलो तक पहुंच गया है। अक्टूबर के पहले हफ्ते में सब्जियां थोक भाव में काफी महंगी हो गई हैं। इसका कारण बारिश है। बारिश से सब्जियों को नुकसान पहुंचा है और इससे आवक कम हो गई है। व्यापारियों का कहना है कि कम से कम अगले पंद्रह दिन तक यही भाव रहने वाला है। नवंबर में आवक जब बढ़ेगी तो सब्जियों की कीमतें कम होने लगेंगी।